हेलो दोस्तों तो मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप Windows 10 में Windows अपडेट जो है ऑटमेटिक हो रहा है और डाउनलोड भी हो रहा है जिसके वसे से आपका PC स्लो चल रहा है और आपका टेटा भी यूज हो रहा है तो दोस्तों आज मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप Windows अपडेट को अटमेटिकली होने से या फिर डाउनलोड करने से रोक सकते हैं तो आईए वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहला मैथोड में हम लोग Windows अपडेट सर्विस को डिसेबल करेंगे डिसेबल करने के लिए स्टेप बाइ स्टेप फॉलो कीज वीडियो में आप सबसे नीचे इस तरफ जो दिख रहा है आपको इस तरफ सबसे नीचे जाएंगे जहां पर आपको ठुनना है Windows अपडेट देखें नीचे आगए यहां पर देखें Windows अपडेट मिल गया डबलू से सर्च करेंगे तो आपको जल्दी मिल जाएगा Windows अपड देख रहा है स्टार्ट अप टाइप इसमें मैनौल किया हुआ है इसको आपको डिसेबल करेंगे और एपलाई ओके करेंगे ठीक है यह देखें रनिंग दिखा रहा है फिट से इसको स्टॉप कर देते हैं अभी यह चालो नहीं होगा रिस्टार्ट नहीं होगा देखिए यह हो गया पहला मेतोड सेकेंड मेतोड में हम गुरूप पॉलिसी एडिटर यूज़ करके विंडोस 10 का ऑपडेट को डिसेबल करेंगे उसके लिए सेम प्रोसेस है आप सर्च बार्य में जाएंगे यहां पर लिखेंगे जी पी एडिट देखें जी पी एडिट लिख दि इसके बाद आपको जाना है एड्मिनिस्ट्रिटिव टेंप्लेट में देखिए यहां पर है इसको क्लिक करेंगे यहां पर देखें सब आ गया यहां पर आपको जाना है विंडोस कॉंपोनेट में यह देखें आ गया यहां पर आपको साइड में आपको सर्च करना है आपको दिख रहा है इसको राइट क्लिक करेंगे और एडित में जाएंगे यहां फिर डबल क्लिक भी कर सकते हैं यहां पर देखिए आ गया विंडो में हम लोग को खाली यहां पर कानोंट कॉंफिगर किया हुआ है इसको डिसेबल करना है डिसेबल करके एपले करके लिए करेंगे और इसको स्कॉर्ण करते हैं यह सेगन मेठोड हो गया थर्ड मेठोड में आमारे इंटरनेट को मिटर्ड कर जाएंगे थाकि विज्बोस ऑटोमेटिक लिड़ है वो सब डा आना है पोपर्टीस में जाने के बाद यहां पर आपको option मिलेगा method connection इसको आपको on कर देना है method connection करने से windows आपका data use नहीं करेगा windows update download करने में fourth method में हम लोग registry editor use करके windows update को disable कर सकते हैं उसके लिए search bar में जाएंगे search bar में लेखेंगे regedit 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 देखिए यहां पर registry editor आ गया registry editor में आपको double click करना है और देखिए पर्मिशन मांग रहा है इसको yes कर देना है यहां पर देखिए बहुत सारा option आपको यहां पर दिखाए देगा आपको ऐसा option दिखाए देगा यहां पर आपको एच की local machine में डबल क्लिक करना है या फिर arrow click कर सकते हैं यहां पर बहुत सारा option फिर से आ जाएगा यहां पर आपको software है software में double click करना है फिर से बहुत सारा option आ गया यहां पर यहां पर यह पर यह करेंगे देखे वाप्शन आगया इसमें आप रियनेम करेंगे इसको विंडोस अपडेट करेंगे मैं जैसा लिख दिया ओइसा लिखेंगे विंडोस अपडेट Windows Update हो गया, Side में Click करेंगे, और Windows Update में फिर से Right Click करेंगे, New में जाके, फिर से Key क्लिक करेंगे, यहाँ पे नया Key कि बनाएंगे, इसका नाम देंगे, AU, देखे यह लिख दिया में, Side में Click करेंगे, तो यह आ जारेगा, इसके बाद Process है कि AU में आपको Right Click करना है, New में जाना है, औ इसमें डबल क्लिक करेंगे और इसका वैलू जो है यहां पे 0 दिख रहा है इसका आप 2 करेंगे और ओके करेंगे और इस रेजिस्ट्री इडिटर को आप क्लोस करेंगे और एक बर PC को आप रिस्टाइट करेंगे रिस्टाइट करते ही आपका PC Windows 10 अफडेट आटोमेटिक डा आप रिस्टाइट करेंगे और विस्टाइट करेंगे रेभ